कि अज़िए कि अज़िए कि नमस्कार दोस्तों आपके अपने यूटुब चैनल क्रिप्टो राठ हुरूए आप सभी कस्व हो गते दोस्तों कि अज़िए करेंगे क्रिप्टो करेंगे कि ट्रेडिंग की ट्रेडिंग जब हम करते हैं तो उसमें कौन सा कोईन पाई करना है और किस कोईन को टेक्निकली कितना स्ट्रोंग है उसके बारे में जानने के लिए आप इस वीडियो को देखें दोस्तों आगे बड़े से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ता कि आपको टाइम टू टाइम सारी जैनकारी मिलते रहे ठीक है दोस्तों चलिए दोस्तों आप हम सुरू करते हैं कि क्रिप्टो करन्सी ट्रेडिंग में कैसे काम करना चाहिए और अपना जो प्रोफिट है वो कैसे अरन करें हम स तो आपको अच्छा-खास प्रोफिट दे सकते हैं ठीक है धोस्तों टॉफ फाइफ कोईन में आक्स्ट थ्री वीक के लिए आपको बताने जा रहा हूँ ठीक है दोस्तों कौन सा कोई ट्रेडिंग के लिए बेस्ट रहेगा आपके लिए और जो भी डाट्टा है वो शेर कर है दोस्तों 19 December को इस coin में fork होने वाला fork के बाद क्या है कि सका rate काफी high हो जाएगा और इसका जो fork already scheduled है 10 December से 19 से 24 December तक इसका fork जो complete हो जाएगा और इस coin का जो rate है वो अभी काफी high चल रहा है और आज ये third time Bittrex exchange के उपर top coin में चल रहा है ठीक है इसका volume सबसे ज़्यादा है 8% और काफी अच्छा profit दे रहा है जैसा कि आप rate देख रहे हैं November December और December में जो fluctuation आई है इसमें वो काफी ज़्यादा है 5 December के बाद ठीक है दोस्तों इसका जो प्राइस है वो बीस जार सतोसी के सपस जा चुका है या लड़ी यह 16,000 से तोसी है यह तोड़ा एक वीक पहले का प्राइस है ठीक है दोस्तों तो इस कोईन ने एक महिने में 22 कुना प्रॉफिट कमा लिया अगर आप एक जार रुपे लगाते तो अब बाइसजार डोलर यहांसे कमा सकते हैं एक जार डोलर से बाइसजार डोलर इतना इस कोईन ने प्रोफिट अभी तक दे चुका है पिछले एक महीने में ठीक है दोस्तों तो इस कोईन को जो है टेक्निकली इस में कुछ अभी होना है फॉर्क के बाद जो इसका जो रेट वो काफी बढेगा ठीक नेक्स्ट कोईने दोस्तों एथिरियम क्लासिक फॉर्क घषिए जो है वो शेडूल है ठीक है 11 और 12 December को Ethereum Classic में Forex schedule है और इसका जो rate है वो काफी down हो गया था 10-12 डॉलर के असपास और इसका जो highest rate है वो 33 डॉलर तक जा चुका है और इसमें जो Forex schedule है वो आप देख सकते हैं 11 December और 12 December को ठीक है दोस्तो इसके जो blocks है वो उसमें Forex होना है है और इसके टोटल सप्लाइए 210 million ethereum classic coins है और जब Forex हो जाएगा तो उसके बाद जो इसके जो coins की supply है वो stable हो जाएगी ठीक है यह इसका जो ethereum classic का जो node है उसकी structure है ठीक है और यह इसका graph है जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें जो भी fluctuation है वो हम देख सकते है graph के द्वारा ठीक है November 2017 के बाद इसमें fluctuation काफी जएदा आया है और इसका जो price का fluctuation है वो highest 33 डोलर तक जा चुका है और future में जब फुरक होगा तो उसके बाद इसका जो price है वो भी जएदा जाने की संभावना बनी रहेगी ठीक है दोस्तो इसका आप जो graph हो देख सकते है ठीक है जो next coin है दोस्तो आप guess कर सकते कौन सा coin होगा जो कि आज कल बहुत ज़्यादा चर्चा में है market में ठीक है दोस्तो जी हाँ electronium electronium का जो coin है वो 2 November को schedule होना था wallets वगरा कुछ problems आगी थी system में कुछ bug आ गया था उस bug को निकालने के लिए electronium की जो team है उसने hacker one जो की एक specialist company है जो की website को security प्रवाइड करती है जिसने Uber को Amazon को इनकी जो website है उनको security प्रवाइड कर रहे है तो उसने electronium को पूरा take over कर लिया है और सभी testing लगबग हो चुकी है उनकी ठीक है जो current इनका coin है वो crypto paper market में चल रहा है और last चार दिन से वो 668 BTC अलड़ी volume touch कर चुका है और आये straight 995 हो चुका है next यह हीट BTC लिखवी पोलोनिक्स और बिटक्स के उपर आने वाला है और इसके लिए voting चल रही है ठीक दोस्तों तो इसका जो price है वो काफी ज़्यादा जाने वाला है next three week में electronium का next है ocean coin तो दोस्तों ocean coin है इसमें भी technically कुछ चीजें काफी improve हुई है पिछले दो वीक में जैसा कि यह already coin exchange के उपर इसकी जो trading है वो चल रही है और price का जो fluctuation है वो काफी चल रहा है इसमें इस coin का जो price prediction है next three week का जो है सात रुपए से 10 रुपए के बीच का production इसका रखा गया है ठीक है तो अलड़ी इस coin में काफी संभावना है जो इसका technically जो इसमें काफी कुछ technology improvement हुई है अभी हाल फिलाले में पिछले दो वीक से और इसका ट्रेडिंग वोल्यूम है वो भी धिरे-धिरे बढ़ रहा है तो यह coin हमें profit दे सकता है next three week में ठीक है दोस्तों तो ओजिन coin का जो price production है वो साथ से 10 रुपे के असपास रहेगा next three week में और उसके बाद जब हम coin के बाद करेंगे fifth coin अपना होगा bitcoin cash तो bitcoin cash अलड़ी two six double zero dollar touch कर चुका है ठीक है bitcoin cash जो की coin है miners का bitcoin की जो mining करते हैं उनका एक coin है जो की bitcoin का फॉरक अलड़ी हो चुका था तो इसका price भी अब जाना चाहिए next three week में ठीक है जैसा कि हम देख सकते हैं BMC तो अपना जो first coin coin था आयने स्टीनियम इसका जो वोल्यूम आप देख सकते हैं काफी ज्यादा है टोप पी चल रहा है ठीक है और lowest और highest price पी आप देख सकते हैं अभी करेंटली एक महिने में 22 कुना profit दे चुका है ठीक है जैसा कि आप देख सकते हैं इसके जो spikes है वह आप देख सकते हैं ग्रीन इकलर के ठीक है और इसका जो highest और lowest price पे आप देख सकते हैं यहां पर ठीक है दोस्तों और तो इस coin में जो forex schedule है वह 19 December से 24 December के बीच है और 10 December को start होगा है इसका जो फॉरक और फॉरक से पहले इस coin का जो rate हो काफी high होगा currently 2.48 डोलर इसका जो rate है वह चल रहा है ठीक है दोस्तों और इसके बाद हम next coin के बारे में discuss करेंगे coin exchange के उपर है ओजीन coin ठीक है दोस्तों तो ओजीन coin से पहले मैं आपको बताना चाहा रहा हूं इथरिम classic के बारे में इथरिम classic का जो coin इसका जो current rate देख रहे हैं रहे हैं आप 27 डोलर है ठीक है 27 डोलर और इस में जब forex schedule हो गया है 11 से 12 December के बीच तो इथरिम classic का जो rate है वह भी high होगा ठीक है दोस्तों जैसा कि आप इसका जो spikes है चार्ट है वह देख सकते हैं ठीक है यह डाउन आया यहाँ पर अल्रडी ओर डाउन से फिर अप गया है 23 डोलर अल्री टच किया इसने 33 डोलर से 23 फिर इसके बाद 27 डोलर पर भी currently चल रहा है ठीक है दो नेक्स्ट है ओजीन coin में जैसा है कि हम देख सकते हैं जो इसका buying volume और sell volume और इसके जो spikes हम देख सकते हैं पिछले दो वीक के अंदर ओजीन coin का जो price production है वो काफी बढ़ चुका है जैसा कि इसका जो website ओजीन coin.com उस पर जाकर आप सारी information देख सकते हैं ओजीन के बारे में और ओजीन crypto.com पर अभी हाली फिलाल में इसमें कुछ टेक्निकली चेंजिस किया गया है जिसके कार्ण इस coin की डिमांड वो मार्केट में काफी बढ़ गई है ठीक है इसके कार्ण इसका जो प्राइस है वो साथ से 10 रुपए रहने की संभावना है नेक्स्ट तरी वीक में उसके बाद हम दोस्तों बात करेंगे कि वालिट है वो सब उपन हो जाएंगे उसका प्राइस का प्रेडेक्षण वो काफी अनविवबल जाएगा क्योंकि यह जो क्वाईन है मोबाईल माइनिंग बेस कोईने मोबाईल से हैं सक्वाईन की माइनिंग होगी विसके टेकनोलोजी है वो काफी अलगतर है ठीक है औ उसके बाद 20C दोस्तों ठीक है बिटकोइन कैसे उसका प्राइज भी काफी हाई जाएगा नेक्स्ट थरी वीक में जाने की पूरी-पूरी संभावना ही है दोस्तों तो दोस्तों आपको यह जान करें कैसे लगी लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब